रिया अपने नए फ्लैट में हाल ही में शिफ्ट हुई थी। यह एक पुरानी इमारत थी, जिसके चारों ओर खालीपन और सन्नाटा पसरा रहता था। दिन में यह जगह शांत लगती थी, लेकिन रात का अंधेरा उतरते ही यहाँ का माहौल अजीब सा हो जाता था। कुछ दिनों बाद ही रिया को महसूस होने लगा कि जैसे कमरे में कोई और भी है। हर बार उसे लगता कि वह किसी की नजरों में है और जैसे ही वह मुड़कर देखती, कोई हलचल खत्म हो जाती। एक रात सोने से पहले जब रिया अपनी किताब पढ़ रही थी, उसे दीवार पर एक अजीब सी परछाई दिखाई दी। उस परछाई का आकार किसी इंसान जैसा था, लेकिन रिया को यह सोचकर खुद को तसल्ली देनी पड़ी कि यह महज उसकी थकान का असर होगा। लेकिन जब उसने अपनी आंखें बंद की तो लगा जैसे वह परछाई उसकी ओर बढ़ रही है। उसने घबराकर आंखें खोल दी, पर दीवार पर कुछ नहीं था। उसने इसे नजरअंदाज किया और सोने की कोशिश की। अगली रात वही परछाई फिर से दिखाई दी, लेकिन इस बार वो और भी स्पष्ट और करीब थी। अब रिया ने समझ लिया था कि यह कोई साधारण परछाई नहीं है। परछाई में एक अजीब सा आकर्षण था, जैसे वह उसे अपनी ओर खींच रही हो। रिया ने कोशिश की कि वह इससे दूर रहे, लेकिन जैसे ही उसने कमरे की बत्तियां बंद की, उसकी परछाई खुद से अलग होकर कमरे में घूमने लगी। डर के मारे रिया ने बत्ती जला दी और तब जाकर वह परछाई गायब हुई। रिया ने पड़ोसियों से उस फ्लैट के बारे में पूछताछ की तो उसे पता चला कि वहां पहले एक लड़की रहती थी जो अचानक रहस्यमय तरीके से गायब हो गई थी। उसके बाद से ही उस कमरे में अजीबोगरीब घटनाएं होने लगी थीं। किसी ने बताया कि वह लड़की अक्सर कमरे में खुद की परछाई से बातें करती थी और कहते हैं कि वह परछाई धीरे धीरे उसकी वास्तविकता पर कब्जा कर रही थी। रिया ने डर के मारे वह घर छोड़ने का फैसला किया, लेकिन जैसे ही वह अपने सामान की पैकिंग कर रही थी, वह परछाई और भी भयानक रूप में प्रकट हुई। अब वह एक इंसान की तरह ही दिखने लगी थी और वह धीरे धीरे रिया के करीब आने लगी। रिया ने देखा कि परछाई उसकी ही शक्ल ले रही थी, लेकिन उसकी आंखों में नफरत और क्रूरता थी। परछाई ने रिया के कानों में धीरे धीरे कहा, तुम मुझसे बच नहीं सकती रिया। तुम मेरी जगह लेने आई हो। अब मैं तुम्हारी जगह लूंगी और तुम्हें इस दीवार में कैद कर दूंगी जैसे मैं फंसी थी। रिया ने भागने की कोशिश की, लेकिन परछाई ने उसे मजबूती से पकड़ लिया और उसे दीवार के अंदर खींचने लगी। अचानक एक चीख के साथ रिया दीवार के अंदर समा गई और उसके बाद उस कमरे में फिर से सन्नाटा छा गया।
उस दीवार पर अब एक नई परछाई थी जो धीरे धीरे एक नए इंसान का इंतजार कर रही थी।